हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं अनंत शेखर वशिष्ठ और स्वागत करता हूं आपका Engineers Adda247 पर, जहां से आज हम स्टार्ट करने वाले हैं crash course SSC JE 2024 का नोटिफिकेशन आ गया। हमारे पास 60 डेज का समय बाकी रह गया है और इस समय को बहुत अच्छे से यूटिलाइज करना है। जो इस टाइम को अच्छे से यूटिलाइज कर ले जाएगा वही सच में जो है सक्सेसफुल हो जाएगा। इस बार उसको अगली बार की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अब हमने ठाना है कि इस बार SSC JE पार लगाना है, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है एक बार सब्जेक्ट के कंसेप्ट्स जो पहले पढ़े हुए थे अगर वो आउट ऑफ the mind हो चुके हैं तो उनको रिवाइज करना, या जो लोग बिल्कुल ही सब्जेक्ट से आउट ऑफ टच हैं, डर करके बैठे हुए हैं, तो उन सब्जेक्ट्स के कंसेप्ट्स को समझने के बाद क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना ईजी भी हो जाएगा। तो पहले कंसेप्ट को समझ लेना। तो इसीलिए यहाँ पर आज से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स का क्रैश कोर्स सीरीज। तो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स को हम यहाँ पर कवर करेंगे, एक एक सेशन में एक एक टॉपिक को पूरी तरीके से डिस्कस करते चलेंगे और वीकेंड में हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे धड़ाधड़ धड़ाधड़ धड़ाधड़। तो वो सारे क्वेश्चंस आप बहुत आराम से इजीली अटेम्प्ट कर पाओगे अगर इस क्रैश कोर्स सीरीज के जो ये कंसेप्चुअल डिस्कशन के सेशंस हैं, इन सारे सेशंस को आप अच्छे से देख करके रहें। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स का topic, that is semiconductor physics. So ready है सब लोग, है ना? <clears throat> Good evening Raman, Sandeep, PCS, Ram Ram. चलो चलो स्टार्ट करते हैं। आ, एक बार सेशन को लाइक जिन लोगों ने नहीं किया है वो सेशन को लाइक जरूर कर लीजिएगा और हाँ अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी कर दीजिएगा, है ना। चलो तो स्टार्ट करते हैं। तो सेमीकंडक्टर फिजिक्स इलेक्ट्रिकल वालों के लिए थोड़ा सा यही कि यार सर क्वेश्चन जो है देखते हैं हम रट करके रखे होते हैं लेकिन कंसेप्ट्स के बारे में पता नहीं होता है, तो वो कंसेप्ट्स को हम क्लियर करने वाले हैं यहाँ पर। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे यहाँ पर सेमीकंडक्टर फिजिक्स में, तो सबसे पहला टॉपिक हो जाता है कि भाई मटेरियल कौन कौन से टाइप के होते हैं। तो मटेरियल थ्री टाइप्स के होते हैं, one is conductor, second is insulator, third is semiconductor. Semiconductor को समझना है तो पहले कंडक्टर और इंसुलेटर के बारे में भी समझ लेना चाहिए। कंडक्टर हम उन मटेरियल्स को बोलते हैं जिनकी कंडक्टिविटी काफी हाई होती है, और कंडक्टिविटी हाई होने का मतलब बहुत बड़ी, मतलब ग्रेटर देन ग्रेटर देन वन होती है। लेकिन वो होने के पीछे रीजन क्या होता है, किसी भी मटेरियल का जो कंडक्टिविटी होता है, सिग्मा से हम रिप्रेजेंट करते हैं, that is given by N E mu. यहां पे एन है नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स, जो हमारा चार्ज को इधर से उधर ले जाने के काम में आएंगे, that is number of charge, sorry number नहीं, चार्ज कैरियर कंसंट्रेशन। या तो मैं number of charge carrier per unit volume बोल दूं या बोल दूं कंसंट्रेशन, तो चार्ज कैरियर कंसंट्रेशन। तो किसी मटेरियल के अंदर पर यूनिट पर यूनिट वॉल्यूम के अंदर ज्यादा नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स हैं तो उसका मतलब उसमें उसकी कंडक्टिविटी सीधे सीधे ज्यादा होनी है। ई का मतलब तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज 1.6 point six into ten power minus nineteen coulomb. Mu जो होता है वो होता है मोबिलिटी। तो एक तो किसी भी मटेरियल में चार्ज कैरियर्स कितने होंगे, ज्यादा होंगे कम होंगे, अलग अलग मटेरियल्स के लिए अलग अलग होता है। लाइक कॉपर के लिए अलग हो जाएगा, एल्यूमिनियम के लिए अलग हो जाएगा, आयरन के लिए अलग हो जाएगा। नहीं, क्वेश्चंस के लिए अलग से बिल्कुल डेडिकेटेड सेशन रहेगा पीसीएस। मैं यहां पर थियोरेटिकल डिस्कशन करने के बाद फिर एक क्वेश्चंस का सेशन रखूंगा, तो जो भी सारा यहां डिस्कशन होगा वो वहां काम में आएगा। वहां मैं क्वेश्चन क्वेश्चन बताता चलूंगा, थियोरेटिकल बात नहीं करूंगा। जो क्वेश्चंस कंसेप्ट वाले सेशन है तो उसमें क्वेश्चन सामने आता है, फिर उसके पीछे कंसेप्ट की बात की जाती है। वो कंसेप्ट अभी बता रहा हूं, फिर वहां कंसेप्ट की बात नहीं करूंगा। तो ये कंसेप्ट जो है माइंड में रखिएगा, कुछ ही दो चार सेशन पांच सेशन का वेट करना होगा, उसके बाद हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस का सेशन रखेंगे। ठीक है, तो मोबिलिटी जो होती है वो डिपेंड करती है मटेरियल के क्रिस्टल स्ट्रक्चर में, जो एटमिक स्ट्रक्चर है वो एटम का जो ओरिएंटेशन है वो किस तरीके का है कि जो भी चार्ज कैरियर्स है वो कितना फ्रीली मूव कर पाए। तो मोबिलिटी एक तरीके से मोबिलिटी एक तरीके से ये बताती है कि जो चार्ज कैरियर्स होंगे, जब उन चार्ज पर उन चार्ज कैरियर्स पर इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई हो रहा होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई होने पर फोर्स अप्लाई होता है ना, एफ इक्वल टू क्यू, तो वो मूव करने लगेंगे, लेकिन धीरे धीरे मूव कर रहे होंगे या, या स्पीड के साथ मूव कर रहे होंगे, यही बताता है मोबिलिटी। तो ये बता देता है एक तरीके से velocity per unit applied electric field, per unit applied electric field, applied electric field कुछ हम अप्लाई कर रहे हैं तो उसके पर यूनिट वैल्यू ऑफ पे कितना वेलोसिटी जो है हमारे चार्ज कैरियर्स का हो पाएगा। तो किसी में ज्यादा होगा किसी में कम होगा, तो मेटल की कंडक्टिविटी म्यू पर भी डिपेंड करती है एन के साथ साथ। तो भाई हमारे जो कंडक्टर होता है वो स्पेशली कंडक्टिविटी उनकी ज्यादा होने के पीछे रीजन हो पाता है कि उनमें फ्री चार्ज कैरियर्स बहुत ज्यादा होते हैं, क्योंकि उनके एटम के आउटर मोस्ट ऑर्बिट के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बहुत लेस बाउंड होते हैं, वो थोड़ी सी भी एनर्जी गेन करके फ्री हो जाते हैं। मतलब रूम टेम्परेचर की जो हीट एनर्जी होती है, रूम टेम्परेचर पर हीट होती है ना, वो रूम टेम्परेचर के जो हीट एनर्जी है उसी को गेन करके आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो फ्री हो जाते हैं। तो वो फ्री हो जाते हैं तो इसका मतलब फ्री चार्ज कैरियर की कंसंट्रेशन काफी ज्यादा होती है। अब ये सब चीजें हमें डिस्कस करनी है कि ऐसा क्यों हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट इंसुलेटर्स की बात करें तो इंसुलेटर के जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बहुत ज्यादा फोर्स के साथ न्यूक्लियस के साथ बाउंड होते हैं। न्यूक्लियस का चार्ज होता है पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन्स का चार्ज होता है नेगेटिव। तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा फोर्स के साथ बाउंड होते हैं, ये फ्री नहीं हो पाते। फ्री नहीं हो पाते तो इस वजह से एन जो होता है वो नेग्लिजिबल होता है, बहुत कम होता है, इसलिए इनकी कंडक्टिविटी बहुत कम होती है। जीरो तो हो ही नहीं सकती किसी भी मेटेरियल की कंडक्टिविटी।
प्रैक्टिकली जीरो कंडक्टिविटी होने का मतलब आ, हम ये कह सकते हैं आइडल इंसुलेटर, जो कि प्रैक्टिकली कभी हो नहीं सकता। ऐसे ही सिग्मा इनफाइनाइट कभी नहीं हो सकती, जीरो कभी नहीं हो सकती, कुछ होती है लेकिन कम होती है। और कम होने के पीछे रीजन क्या होता है, number of free charge carriers बहुत कम आ पाते हैं इनमें, क्योंकि आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा फोर्स के साथ बाउंड होते हैं। ये एटॉमिक थ्योरी है, बाकी हमारे जो सेमीकंडक्टर फिजिक्स थ्योरी में काम में आती है that is energy band theory, उस पर भी आने वाले हैं हम। चलो नेक्स्ट सेमीकंडक्टर्स की बात करें तो सेमीकंडक्टर के आउटर मोस्ट ऑर्बिट, अच्छा जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जैसे अगर मैं यहां पर ये बात कर रहा हूं एक इंसुलेटर की, तो आउटर मोस्ट ऑर्बिट के जो इलेक्ट्रॉन है, पहली बात तो जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको बोलते क्या है, good evening Mohit, outer most orbit के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको बोलते क्या है, स्पेशल नाम होता है क्या उन वाले इलेक्ट्रॉन्स का? इनर ऑर्बिट्स में भी है इलेक्ट्रॉन्स तो, लेकिन आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उन वाले इलेक्ट्रॉन का स्पेशल एक नेम होता है, क्या होता है उनका स्पेशल नेम? वैलेंसी इलेक्ट्रॉन। क्या बोलते हैं उनको हम? Valency electrons. तो ये जो वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स है, अगर आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एक ऑक्टेंट रूल होता है कि कोई भी मटेरियल स्टेबल कंडीशन में पहुंचने के लिए आउटर मोस्ट ऑर्बिट या तो पूरी तरह से फेल हो जाए उसकी, या फिर आठ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो जाए। तो आठ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स करने के लिए अगर यहां पर आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एक हुआ, दो हुआ, तीन हुआ, तो वो उनको फ्री छोड़ देगा और फिर इनर वाली जो ऑर्बिट है वो तो पूरी तरह से फिल्ड है। तो ऐसे मटेरियल जिनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में सिंगल, टू या थ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, वो अपने आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन को बहुत कम फोर्स के साथ बाउंड करके रखते हैं, वो फ्री छोड़ देते हैं कि बाहर निकलो जल्दी से स्टेबल हूं मैं। इनर ऑर्बिट क्योंकि पूरी तरह से फिल्ड है, तो वो मेटल्स होते हैं, वो कंडक्टर्स होते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कंडक्टर वो मटेरियल्स होते हैं जिनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में सिंगल वैलेंसी जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, मैं अगर वैलेंसी इलेक्ट्रॉन की बात करूं तो एक होगा या दो होगा या तीन होगा। और अगर मैं इंसुलेटर्स की बात करूं तो उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में पांच होगा। अब पांच होंगे तो पांच छोड़ने के बजाय ये तीन लेना चाहेगा आठ करने के लिए, या छह बाहर छोड़ने के बजाय या सात बाहर छोड़ने के बजाय ये दो या एक लेना चाहेगा। मतलब ये इनको जकड़ के रखेगा, ये तो बल्कि और नया लेना चाह रहा है, इनको जकड़ के रखेगा। इसीलिए हम बोलते हैं आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा फोर्स के साथ बाउंड है, किनमें? इंसुलेटर्स में। लेकिन अगर सेमीकंडक्टर की बात करें तो सेमीकंडक्टर वो मेटल होते हैं जिनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो चार होते हैं, ना चार से कम, चार से कम होते हैं अगर तो एक दो तीन है तो वो छोड़ना चाहेगा, और ना चार से ज्यादा, चार से ज्यादा होते हैं तो वो लेकर के आठ करना चाहेगा। तो इसमें चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो ऐसे मटेरियल्स सेमीकंडक्टर मटेरियल्स होते हैं। और ये जो सेमीकंडक्टर मटेरियल्स होते हैं जिनके आउटर मोस्ट में चार हों तो वो सिलिकॉन हो गया एक एग्जांपल, जर्मेनियम हो गया, ये मोस्टली यूज में लेते हैं हम, और फोर्थ ग्रुप के एलिमेंट्स इनको बोल दिया हमने। आउटर मोस्ट ऑर्बिट में चार इलेक्ट्रॉन है तो फोर्थ ग्रुप के एलिमेंट्स इनको बोल दिया। तो क्या होता है सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर? सिलिकॉन का एटॉमिक नंबर होता है 14 और जर्मेनियम का एटॉमिक नंबर होता है 32। तो इसमें जो फर्स्ट ऑर्बिट होगी सबसे पहले उसमें दो इलेक्ट्रॉन, उसके बाद आठ इलेक्ट्रॉन और बचे हुए रह गए आठ दो दस, चार इलेक्ट्रॉन। ऐसे होता है ना, सबसे इनर में तो दो ही हो सकते हैं, फिर उससे अगली में आठ हो सकते हैं मैक्सिमम, उससे अगली में अठारह हो सकते हैं। टू एन स्क्वायर को फॉलो करता है। एन मतलब नंबर ऑफ ऑर्बिट कौन सी है। फर्स्ट वाले में वन का square into two means two, second वाले में टू का square four into two means eight, third वाले में थ्री का square nine into two means eighteen, ऐसा होता है ना। तो फर्स्ट में टू, सेकंड में एट एंड then third में फोर। और थर्टी टू वाला ये जो होगा इसमें फर्स्ट में दो, सेकंड में एट, थर्ड में एटीन, अठारह आठ छब्बीस दो ट्वेंटी एट हो गए। अब रिमेनिंग जो फोर है वो आउटर वाली में, तो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में फोर इलेक्ट्रॉन इसमें होते हैं, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन इनको हम बोलते हैं। और ये वाले मटेरियल सेमीकंडक्टर की तरह बिहेव करते हैं, सिलिकॉन, जर्मेनियम, ठीक है। तो एटॉमिक स्ट्रक्चर ये क्लियर हो गया कि इनमें किस तरह का होता है। अब उसी एटॉमिक स्ट्रक्चर से इसका जो क्रिस्टल, मतलब ये ना तो इलेक्ट्रॉन छोड़ना चाहेगा ना इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा। तो अगर कोई सिलिकॉन का एटम की हम बात करेंगे तो सिलिकॉन के एटम के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये ना तो इलेक्ट्रॉन डोनेट मतलब इलेक्ट्रॉन छोड़ना चाहेगा ना इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा, बल्कि क्या करता है ये कोवलेंट बॉन्ड बना लेता है, कोवलेंट बॉन्ड बनाता है। तो हमारे जो सेमीकंडक्टर्स हैं वो हमेशा कोवलेंट बॉन्ड बना रहे होते हैं। कोवलेंट बॉन्ड मतलब अब इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स की पार्टनरशिप है, ऐसे इलेक्ट्रॉन्स की पार्टनरशिप है। तो यहां पर चार तो इसके खुद के थे और एक एक करके ऐसे चार के साथ इनने पार्टनरशिप कर ली तो टोटल आठ हो गए। तो ऑक्टेंट रूल भी फॉलो हो गया, स्टेबल भी हो गया। तो इस तरीके से कोवलेंट बॉन्ड बन जाते हैं सिलिकॉन में भी, जर्मेनियम में भी, जिनमें जो भी चार वैलेंसी इलेक्ट्रॉन वाले होंगे वो इस तरह से क्रिस्टल स्ट्रक्चर उनका फॉर्म हो रहा होगा। ये बात क्लियर होती होगी। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम एनर्जी बैंड्स की। तो कभी भी कोई भी जो इलेक्ट्रॉन होता है ऑर्बिट्स में, ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन जो होते हैं, उसकी energy, energy is given by, energy of any electron is given by minus thirteen point six Z square by N square. N है नंबर ऑफ जिस ऑर्बिट की हम बात कर रहे हैं और जेड है एटॉमिक नंबर। तो हम ये कह सकते हैं जैसे जैसे फर्स्ट से सेकंड से थर्ड से फोर्थ ऑर्बिट पर जाएंगे एन की वैल्यू बढ़ेगी, डिवाइड वाला फैक्टर बढ़ेगा, रिजल्ट घटता हुआ नजर आ रहा होगा, लेकिन साथ में नेगेटिव है। अगर नेगेटिव वैल्यू घटे मींस इसका मतलब रिजल्ट जो है ओवरऑल बढ़ रहा है। माइनस पांच की बजाय माइनस तीन बड़ा होता है, माइनस तीन की बजाय माइनस एक और भी ज्यादा बड़ा होता है। जैसे जैसे एन बढ़ाएंगे ये नेगेटिव वैल्यू उतनी कम हो रही होगी, मतलब रिजल्ट बढ़ रहा होगा। तो हम कह सकते हैं फर्स्ट ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसके बजाय सेकंड ऑर्बिट वाले इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ज्यादा होगी, थर्ड वाले की और ज्यादा होगी एनर्जी। तो यहां पर एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होती है वो इन अकॉर्डेंस ऑफ शेल्स जो है वो डिफरेंट होती है। ये फर्स्ट सेल के, ये सेकंड सेल के, ये थर्ड सेल के इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी हो जाएगी।
लेकिन एक्चुअल में क्या होता है, जब हम क्रिस्टल स्ट्रक्चर की बात कर रहे होते हैं तो कभी भी किसी भी एटम के आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन्स पर इसके न्यूक्लियस से तो एनर्जी पर इफेक्ट आ ही रहे होते हैं, पोटेंशियल बन ही रहा होता है, साथ साथ में आसपास में अड़ोस पड़ोस में जो और एटम्स हैं उनके न्यूक्लियस से भी अफेक्टेड हो रहा होगा। तो इनकी एनर्जी, लेट सपोज अगर मैं ये मान के चलूं कि हमारे एटम्स जो हैं उनके बीच की डिस्टेंस जो है, एटम्स के बीच की डिस्टेंस इस एक्सिस पर लेकर चल रहा हूं, तो मैंने दो एटम्स लिए, उन दोनों एटम्स के एक पर्टिकुलर सेल जो है उसके इलेक्ट्रॉन जो थे उनकी एनर्जी ऐसी थी, इस लेवल पर थी। लेकिन जैसे जैसे डिस्टेंस कम करेंगे एक का इफेक्ट दूसरे पर पड़ेगा, तो वही दो इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन पहले दोनों के दोनों इस लेवल पर थे, अब एक इलेक्ट्रॉन का जो एनर्जी लेवल होगा दूसरे इलेक्ट्रॉन का एनर्जी लेवल जो होगा वो कम हो जाएगा जब बहुत नजदीक में आ जाएंगे, तो ऐसे ये लेवल बन जाएगा। और ऐसे दो ही एटम्स के दो ही इलेक्ट्रॉन्स की बात करने के बजाय अगर मैं हजारों लाखों एटम्स के हर इलेक्ट्रॉन की बात करूं तो इनके लेवल डिफरेंट डिफरेंट ऐसे आ जाएंगे, तो एक बैंड टाइप से फॉर्म हो जाएगा। तो ये एनर्जी का बैंड बन जाता है। जो वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स का जो बैंड, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन जिस बैंड में आ रहे होते हैं उसको हम वैलेंसी बैंड बोल देते हैं, है ना। तो ये वैलेंसी बैंड हो जाता है। और अगर इस बैंड तक में है कोई इलेक्ट्रॉन, इसका मतलब वो एटम के साथ एसोसिएटेड है, मतलब वो फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है। आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जब तक इलेक्ट्रॉन है तब तक वो फ्री नहीं है। हम कंडक्टर की भी बात कर रहे थे, तो कंडक्टर से एटम बाहर निकलने के बाद फ्री इलेक्ट्रॉन होता था, तब वो एन मींस चार्ज कैरियर की तरह एक्ट करता था, तब वो कंडक्शन में काम में आता था। जब तक वो नहीं फ्री है तब तक वो कंडक्शन में रेस्पॉन्सिबल नहीं है। तो हमारे जो वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कंडक्शन में रेस्पॉन्सिबल नहीं है। लेकिन अगर वैलेंसी बैंड से फ्री हो जाए, मतलब एटम से फ्री हो जाए अगर इलेक्ट्रॉन, तो फिर वो कंडक्शन करवाने में रेस्पॉन्सिबल होंगे। लेकिन ऐसा होगा कैसे? ऐसा ऐसे होगा कि वैलेंसी बैंड से बाहर निकालने के लिए एक स्पेशल एनर्जी उनको चाहिए, वो एनर्जी कहीं से भी मिल जाए उनको, लाइक वो रूम टेम्परेचर पर हीट एनर्जी से ऐसा हो सकता है। तो हमारे कंडक्टर्स जो होते हैं उन कंडक्टर्स में आउटर मोस्ट ऑर्बिट के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो फ्री होकर के रूम टेम्परेचर पर फ्री होकर के कंडक्शन बैंड में पहुंच जाते हैं। बट वो इतने कम फोर्स के साथ बाउंड होते हैं कि उनके लिए उनके लिए बहुत ज्यादा रूम टेम्परेचर की जरूरत भी नहीं होती है। जीरो डिग्री केल्विन पर भी वो कंडक्टर की तरह ही काम कर रहे होते हैं। मतलब वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन पहुंचने के लिए कोई एनर्जी एक्स्ट्रा जरूरत नहीं है। तो अब यहां पर देखो क्या है, यहां पर एनर्जी बैंड थ्योरी ये बोलती है there will be valency band. Valency band में जो सारे एटमिक, जो हमारा क्रिस्टल है, जो पूरा हमारा बल्क है, उस बल्क के जो एटम्स हैं उन एटम्स के इलेक्ट्रॉन जो है वो इस बैंड वाली एनर्जी लेवल्स में से कोई ना कोई लेवल को अटेन करे हुए हैं। कोई किसी लेवल पे, कोई किसी लेवल पे, कोई किसी लेवल ऑफ एनर्जी पर है।
और अगर ये एक्स्ट्रा एनर्जी गेन करके फ्री हो जाए तो फ्री होने के लिए इनको एक्स्ट्रा एनर्जी गेन करने की जरूरत है, एक्स्ट्रा एनर्जी का जरूरत है। फ्री होने के बाद ये पहुंच जाएंगे कंडक्शन बैंड में। और अगर मैं बात करूं कंडक्टर्स की, तो कंडक्टर्स में इस वैलेंसी बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच में जो एक गैप होता है ये होता ही नहीं है। तो इसलिए जीरो डिग्री केल्विन पर भी कंडक्टर से जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में पहुंचने के लिए उनको कोई एक्स्ट्रा एनर्जी की जरूरत नहीं है। जीरो डिग्री केल्विन पर भी कंडक्टर जो है कंडक्ट करते हैं, मेटल्स जो है कंडक्ट करते हैं। लेकिन अगर यहीं पे इंसुलेटर की बात करेंगे तो ये कंडक्शन बैंड और वैलेंसी बैंड के बीच में जो गैप होता है, जिसको हम एनर्जी गैप बोलते हैं, ये एनर्जी गैप बहुत ज्यादा हो जाता है। चलो एक बार मुझे बताना क्या कंडीशंस होती हैं एनर्जी गैप के लिए, कि कोई एनर्जी गैप जो है कंडक्शन बैंड और वैलेंसी बैंड के बीच में कितना होता है जब हम बोल पाएंगे कि वो इंसुलेटर की तरह एक्ट कर रहा होगा। होना चाहिए पहली बात तो एनर्जी गैप। मैं ऐसे बोल सकता हूं ये एनर्जी गैप जो होगा नियरली इक्वल टू जीरो हो जाता है फॉर कंडक्टर्स। और अगर ये एनर्जी गैप थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा हो तो मटेरियल इंसुलेटर की तरह एक्ट करता है। और ये एनर्जी गैप अगर three electron volt three electron volt से जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बीच में हो तो ये सेमीकंडक्टर की तरह एक्ट करता है। तो सेमीकंडक्टर में जो वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स थे वो कहां पर थे? वो कोवेलेंट बॉन्ड्स में थे। उनको फ्री होने का मतलब कोवेलेंट बॉन्ड से फ्री हो जाएंगे। जब वो जब वो फ्री हो जाएंगे कोवेलेंट बॉन्ड से तो इलेक्ट्रॉन फ्री होके पहुंचेगा कंडक्शन बैंड में, लेकिन एक कोवेलेंट बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन फ्री होने का मतलब कोवेलेंट बॉन्ड खाली रह गया है। एक कोवेलेंट बॉन्ड कंप्लीट कब होता है? जब दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, लेकिन अब उसके वो इनकम्प्लीट है, तो ये वॉइड जो है या ये समझो इनकम्प्लीटनेस जो है, ये जो खालीपन जो है एक कोवेलेंट बॉन्ड में, इसी को हम बोलते हैं होल। अगर हम कंडक्टर की बात करते हैं तो कंडक्टर में तो आउटर मोस्ट ऑर्बिट से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाते हैं अगर, तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है और वो एटम होता है, एटम की ऑर्बिट से निकले हैं। कब निकलेंगे? जब ऑर्बिट में एक या दो या तीन हो, क्योंकि बहुत कम फोर्स के साथ बाउंड है। तो एटम जो कंडक्टर का है वो तो पॉजिटिवली चार्ज होता है, लेकिन यहां पर किसी एटम से नहीं बल्कि होल जो हम बोल रहे हैं वो किसको बोल रहे हैं? कोवेलेंट बॉन्ड में जो ये वॉइड आ गया है, ये रिक्त स्थान जो आ गया है, हम समझ लें ऐसा बोल रहे हैं, या ये जो इनकम्प्लीटनेस जो आ गई, ये होल है। होल पॉजिटिव चार्ज है और जो आयन होता है वो भी पॉजिटिवली चार्ज होता है, लेकिन फर्क यह है आयन एटम से रिलेटेड है, atom can not move, atom immobile होता है, लेकिन होल जो होता है वो मोबाइल होता है, वो मूव कर सकते हैं इधर से उधर।
बट बात यह क्लियर है, जब इलेक्ट्रॉन बाहर जा रहा होगा हीट एनर्जी गेन करके तो इलेक्ट्रॉन तो पहुंचेगा कंडक्शन बैंड में, ये जो होल होगा ये अभी एटम के वैलेंसी बैंड में ही थे ना, ये वैलेंसी बैंड में ही थे हमारे ये जो इलेक्ट्रॉन थे, तो ये वैलेंसी बैंड में होता है। तो होता क्या है, जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो जो सेमीकंडक्टर का कंडक्शन बैंड खाली पड़ा हुआ था उसमें इस वैलेंसी बैंड में से कुछ इलेक्ट्रॉन्स एनर्जी गेन करके चले जाएंगे, ऊपर चले जाएंगे। और जब ये जा रहे होंगे तो होल वॉइड छोड़ के जा रहे होंगे, बाकी इलेक्ट्रॉन, सारे इलेक्ट्रॉन नहीं बट कुछ इलेक्ट्रॉन चले जाएंगे ऐसे। तो हम बोलेंगे कुछ फ्री इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में और कुछ होल्स वैलेंसी बैंड में। जितने इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में उतने होल्स वैलेंसी बैंड में है। तो हमेशा सेमीकंडक्टर में ऐसा दिख रहा है अभी कि कंडक्शन बैंड में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने वैलेंसी बैंड में होल्स हैं। और मैं यहां पर सेमीकंडक्टर बोल रहा हूं मतलब प्योर सिलिकॉन की बात कर रहा हूं, प्योर जर्मेनियम की बात कर रहा हूं। क्लियर है बात? कंडक्टर के केस में conduction band valency band overlap हो रहे होंगे, कोई एनर्जी गैप नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन जाएंगे इधर लेकिन कोई होल नहीं होगा क्योंकि किसी कोवेलेंट बॉन्ड से नहीं जा, hole is the hole is the incompleteness of covalent bond, covalent bond ही नहीं है। तो इसलिए कभी कंडक्टर्स में होल्स नाम की चीज नहीं होती है, होल नाम की चीज केवल सेमीकंडक्टर्स में होती है इसीलिए। और इंसुलेटर्स में कोई जा ही नहीं सकता है, इतना एनर्जी गैप होता है। तो अगर हम यहां पर एनर्जी गैप्स के फॉर्म में बात करें तो जो एनर्जी गैप है that is much large in insulators. तो यहां से वैलेंसी बैंड में से जो इलेक्ट्रॉन है उससे एक भी इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में नहीं पहुंच पाएगा। यहां जब हम कंडक्टर की बात करते हैं तो वैलेंसी बैंड और कंडक्शन बैंड ओवरलैप हो रहे होते हैं बिल्कुल टच में, तो आराम से वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में आराम से इलेक्ट्रॉन पहुंच जाता है और बहुत ज्यादा अमाउंट में पहुंच जाते हैं, क्योंकि कोई एनर्जी नहीं चाहिए उनको ऊपर पहुंचने के लिए, फ्री होने के लिए। यहां जो होता है वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड के बीच में थोड़ा सा एनर्जी गैप होता है, कुछ इलेक्ट्रॉन पहुंच जाते हैं सेमीकंडक्टर में। और ये जो बात कर रहा हूं मैं सेमीकंडक्टर में कुछ इलेक्ट्रॉन पहुंच गया, ये है at room temperature zero degree kelvin पर। तो जीरो डिग्री केल्विन मतलब बिल्कुल भी हीट एनर्जी नाम की चीज बिल्कुल है ही नहीं, तो बिल्कुल भी एनर्जी नहीं मिल पाएगी वैलेंसी बैंड के इलेक्ट्रॉन को कंडक्शन बैंड में पहुंचने के लिए। बट एक बात क्लियर है, जितने इलेक्ट्रॉन पहुंचे उतने होल्स जरूर छोड़ के गए। तो हम ये कह सकते हैं for a semiconductor number of electrons in number of free electrons in conduction band is equal to number of holes in valency band. लेकिन ये किस चीज के लिए? ये उस चीज के लिए जब हमारा सेमीकंडक्टर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर है। अगर एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर होगा तो N type semiconductor, P type semiconductor. N type का मतलब होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा हैं, तो यहां तो मैं बोल रहा हूं number of electron number of holes बराबर है, तो एन टाइप कैसे हुआ वो? तो एन टाइप पी टाइप अलग होता है। ये इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के लिए बात कर रहा हूं मैं। This is this comment is for intrinsic semiconductor.
इंट्रिंसिक मतलब इम्प्योर्ड, जिसमें सॉरी प्योर, इम्प्योर नहीं, सॉरी प्योर, प्योर सेमीकंडक्टर जिसमें कोई भी इंप्योरिटी नहीं डाली है, कोई भी इंप्योरिटी। अच्छा, इंप्योरिटी डोप करने की जो प्रोसेस होता है उसको हम क्या बोलते हैं? डोपिंग। तो इंट्रिंसिक मतलब pure silicon, pure germanium, pure. और एक्सट्रिंसिक मतलब जिसमें इंप्योरिटीज एडेड हो गई, इंप्योर्ड। और इंप्योरिटीज ऐड करने की प्रोसेस मतलब डोपिंग के, डोपिंग प्रोसेस से इसमें इंप्योरिटीज ऐड हो गई है। अच्छा, डोपिंग किस मटेरियल की करनी है डिपेंड करेगा एन टाइप सेमीकंडक्टर बनाना है या पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाना है। तो अगर हमें एन टाइप सेमीकंडक्टर फॉर्म करना होता है तो डोपिंग ऐसे मटेरियल की करेंगे जिनसे एन का मतलब इलेक्ट्रॉन्स का चार्ज होता है नेगेटिव, इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है। तो हमारे simple silicon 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 के एटम जो थे हर एक में चार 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 थे, कोवेलेंट बॉन्ड पूरे पूरे फुल हो जा रहे थे, कोई एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन नहीं रह रहा था। लेकिन एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आए तो चार से ज्यादा, चार से ज्यादा वैलेंसी मतलब पेंटावैलेंट, तो पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज यहां पर डोप करेंगे। अगर एन टाइप सेमीकंडक्टर बनाना है तो पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज डोप करनी है। उन पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज के एग्जांपल कौन कौन से आप लोग कमेंट करें एक बार जल्दी से बता दें मेरे को। पी टाइप सेमीकंडक्टर में यहीं पर क्या होगा कि कोवेलेंट बॉन्ड में इनकम्प्लीटनेस इज द होल, और होल ही होता है पॉजिटिव। तो पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होना मतलब होल ज्यादा होना मतलब ऐसे मटेरियल ऐड कर दें जिनमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई कोवेलेंट बॉन्ड अधूरा रह जाए, मतलब आउटर मोस्ट में चार ना हो, चार के बजाय तीन हो जाए, तो ट्राइवेलेंट। तो ट्राइवेलेंट इंप्योरिटीज ऐड करते हैं पी टाइप मटेरियल फॉर्म करने के लिए। तो चलो एक बार मेरे को बता देना पेंटावैलेंट जो है वो कौन कौन सी इंप्योरिटीज, कोई नाम पेंटावैलेंट की इंप्योरिटीज के नाम बोल दो बोल दो बोल दो। फॉस्फोरस, एंटीमनी, आर्सेनिक, ये होते हैं phosphorus, antimony, arsenic, phosphorus, antimony, arsenic, bismuth, ये होते हैं, है ना। हाँ, इनके जो है सिंबल भी, केमिकल सिंबल भी ध्यान रहें तो अच्छा है। एन नहीं होता, नाइट्रोजन नहीं होता है ना, नाइट्रोजन नहीं होता। नाइट्रोजन भी वैसे तो है पेंटावैलेंट लेकिन होता नहीं क्योंकि गैसियस स्टेट में है नाइट्रोजन, तो गैस को हम डोप नहीं कर सकते हैं किसी सॉलिड में। हम्म। चलो ट्राइवेलेंट की बात करें तो ट्राइवेलेंट कौन कौन से हो जाते हैं? बोरोन, गैलियम, इंडियम, एल्यूमिनियम, ये हो जाते हैं ना, ये हो जाते हैं ट्राइवेलेंट। तो ये भी ध्यान रखना है क्योंकि हमसे डायरेक्ट इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, और जब हम क्वेश्चन प्रैक्टिस वाला सेशन कर रहे होंगे ना तो आपको सच में ऑब्जर्व करोगे कि हाँ ये सर ने बोला था तो याद रखते तो क्वेश्चन आराम से उड़ जाता अभी। उसके बाद याद रखने का लिए सीरियस हो उसके बजाय है कि अभी इनको सोच लो कि याद रखना है भाई हमको, इनको ये ध्यान रखना है कौन सी ट्राइवेलेंट है कौन सी पेंटावेलेंट है। अब ध्यान से देखना, जो पेंटावेलेंट है एक एग्जांपल के बतौर हम लेके चले, लेट्स सपोज फॉस्फोरस। चलो यहाँ पे देखना एक बार, ये मैं पीरियोडिक टेबल भी यहाँ पर देख रहे हैं हम। तो हमारी जो आ, चार वैलेंसी इलेक्ट्रॉन वाले जो हैं वो हैं ये सिलिकॉन एंड जर्मेनियम, जो हम जनरली यूज में लेते हैं किसके लिए, सेमीकंडक्टर जो है। कार्बन भी, लेकिन कार्बन सेमीकंडक्टर नहीं की प्रॉपर्टीज को फॉलो नहीं करता है। सिलिकॉन जर्मेनियम के बजाय की जगह कभी कभी एस एन भी यूज में लेते हैं, बट मोस्टली जो प्रेफर्ड होता है वो सिलिकॉन जर्मेनियम है एस एन पी बी के बजाय, है ना। और इसमें ट्राइवेलेंट मतलब इसमें चार वैलेंसी है, इससे इधर वाले ट्राइवेलेंट है, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम, है ना, ये हम यूज में लेते हैं, बोरोन। और अगर हम पेंटावेलेंट नाइट्रोजन को छोड़ के, गैसियस स्टेट में होता है, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, बिस्मथ, ये हम यूज में लेते हैं, पेंटावेलेंट हो गए, है ना। तो ये आप बेटर होगा कि स्क्रीनशॉट लेकर के रख लें, स्पेशली इस वाले पार्ट को क्रॉप करके रख लें और दो चार बार देखते रहें। एग्जाम में जाने से पहले दो चार बार आप देख चुके हो इसको, जिससे सारी पिक्चर जो है वो क्लियर रहे, है ना, माइंड में। चलो अब अगर हम किसी सिलिकॉन में या जर्मेनियम में फॉस्फोरस वाला, मींस फॉस्फोरस का मतलब इसके पास चार के बजाय पांच इलेक्ट्रॉन होंगे, ये इंप्योरिटी डाल देते हैं। सिलिकॉन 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 थे, इनके ये दो दो बैंड के यहाँ कोवेलेंट बॉन्ड बन गया था, पार्टनरशिप हो गई थी, लेकिन फॉस्फोरस में पांच हैं तो दो दो एक एक करके चार के साथ हो गया, एक एक्स्ट्रा रह गया। ये एक्स्ट्रा अब इसके ऑक्टेंट रूल के हिसाब से इसके आठ तो पूरे हो गए, फालतू है, तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन है, अब ये बाहर निकल जाएगा। तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन अगर बाहर निकल गया तो उसके बाद ये फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया मतलब कंडक्शन बैंड में पहुंच जाएगा। ये फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया मतलब ये कंडक्शन बैंड में, इलेक्ट्रॉन फ्री है, इसका मतलब किसी भी एटम से एसोसिएटेड नहीं हुआ, मींस अब वो कंडक्शन बैंड में। तो अब हम ये कह सकते हैं इसका मतलब कि वैलेंसी बैंड में, वैलेंसी बैंड में अगर जीरो डिग्री केल्विन पर भी बात करें तो जो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, आठ आठ आठ, वो सारे इलेक्ट्रॉन तो हैं ही, वो इलेक्ट्रॉन तो हैं ही। अब साथ साथ कंडक्शन बैंड में एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन और आ गया है, ये इस फॉस्फोरस से रिलेटेड, लेकिन एक ही फॉस्फोरस नहीं है, डोपिंग में और भी होंगे, तो कुछ एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स और आ जाएंगे। और ये इलेक्ट्रॉन जो आए हैं, ये इलेक्ट्रॉन कोई साथ में पीछे कोई कहीं से जंप करके नहीं आया कि होल छोड़ के आए हो, कोई भी होल नहीं होगा और कुछ इलेक्ट्रॉन होंगे at zero degree kelvin. But zero degree kelvin का मतलब होता है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि प्रैक्टिकली फिजिबल टेम्परेचर है ही नहीं।
जो कि प्रैक्टिकली फिजिबल टेम्परेचर है ही नहीं, तो रूम टेम्परेचर इज प्रैक्टिकल भाई, जो प्रैक्टिकल टेम्परेचर है जिस पर कोई भी डिवाइस वर्क कर रही होगी। तो रूम टेम्परेचर पर कुछ इलेक्ट्रॉन इसमें से जंप कर जाएंगे क्योंकि एनर्जी गैप जो है कम होता है। चलो एनर्जी गैप कितना होता है सिलिकॉन के लिए और जर्मेनियम के लिए? सिलिकॉन और जर्मेनियम के लिए एनर्जी गैप कितना होता है? ये एनर्जी गैप जो ईजी है ये सिलिकॉन के लिए कितना होता है और जर्मेनियम के लिए कितना होता है, ये याद रखना चाहिए हमें। सिलिकॉन के लिए होता है ये 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और जर्मेनियम के लिए होता है 0.72 electron volt. This is for silicon, this is for germanium. तो अब ये वन, अगर सिलिकॉन है मान लो तो 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी मिल जाएगी इलेक्ट्रॉन्स को, वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में जंप करेंगे। जब भी कोई इलेक्ट्रॉन वैलेंसी बैंड से कंडक्शन बैंड में जंप करेगा तो यहां इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, यहां होल आ जाएगा। इलेक्ट्रॉन तो और भी जंप कर रहे होंगे, electron hole, electron hole, electron hole pair बनेगी हमेशा। वो इलेक्ट्रॉन होल पेयर बता रही है कि जितने इलेक्ट्रॉन उतने होल हैं, लेकिन एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन तो डोपिंग की वजह से आ ही गए ना। ये डोपिंग करने वाला जो एटम था जिसने एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन डोपिंग की हमने एस, एस एटम की, जिसने एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन एक तरीके से छोड़ दिया, जाओ डोनेट कर दिया, तो ऐसे एटम्स को, ऐसे मेटेरियल को हम बोल देते हैं डोनर। तो फॉस्फोरस या समझो पेंटावैलेंट जो इंप्योरिटीज हैं, those are donor, और इस स्पेशल एटम को जो यहां पर ये भी है इसको हम बोलेंगे डोनर एटम। तो हम ये कह सकते हैं अब इसका मतलब कि अब एन टाइप सेमीकंडक्टर में number of free electron in conduction band and number of holes in valency band same है या नहीं है? अब इसमें भी जैसे इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में तो सेम होते थे, ऐसे इसमें भी number of electrons in conduction band and number of holes in valency band same है क्या? अब इस केस में सेम है क्या? नहीं, अब इस केस में सेम नहीं है, क्योंकि जितने होल्स आए उतने इलेक्ट्रॉन पेयर ये तो थर्मल एनर्जी से आए, साथ में एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स तो थे ही पहले से, तो इसलिए number of electron in conduction band will always be greater than number of holes in valency band. तो हम ये कह सकते हैं क्या, एन टाइप सेमीकंडक्टर में number of electron in conduction band will be greater than number of holes in valency band. Holes हमेशा वैलेंसी बैंड में होता है, ये हमने समझे, इस वे से इधर गए तो इधर ही तो वॉइड रह गया। और ये, ये इसका मतलब है एक तरीके से ये वैलेंसी बैंड का मतलब है कि जब यहां से लेट सपोज एक तो इलेक्ट्रॉन ये था, अब ये इलेक्ट्रॉन भी चला गया, तो यहां पर एक कोवेलेंट बॉन्ड में कमी, इनकम्प्लीटनेस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएगी अगर ये फ्री होके जाएगा तो।
तो हम ये कह सकते हैं कि इसका मतलब electrons means negative charge, hole means positive charge से मेजोरिटी के साथ होगा। तो यहां पर मेजोरिटी ऑफ नेगेटिव चार्ज होगा, इसीलिए इसको मेजोरिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होगा चार्ज कैरियर्स में। होल से भी चार्ज, होल से भी करंट फ्लो होता है, इलेक्ट्रॉन से भी फ्लो होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स मेजोरिटी में होंगे एन टाइप में। अगर यहीं पर पी टाइप सेमीकंडक्टर हम बना रहे होंगे, मींस ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी डोप कर रहे होंगे, जैसे एग्जांपल हम बात करें boron, indium, gallium, gallium, aluminium, तो बोरोन अभी यहां पर एग्जांपल लेके चलें तो बोरोन ट्राइवेलेंट है, इसके आउटर मोस्ट में तीन ही इलेक्ट्रॉन है, चौथा खाली है, तो ये जब भी फॉर्म हो रहा होगा तो ये चौथा एक कोवेलेंट बॉन्ड खाली रह गया है। यहाँ पर ये वॉइड जो है कोवेलेंट बॉन्ड में, इसी को होल बोल रहे हैं। हाँ, अब ये हो सकता है कि किसी और इलेक्ट्रॉन को कहीं से और से फ्री इलेक्ट्रॉन आए और इसमें चला जाए, तो वो कहीं और से जहां से आया होगा वहां होल का ट्रांसफर हो जाएगा। तो होल का भी ट्रांसफर हो सकता है। होल का ट्रांसफर मीन्स पॉजिटिव चार्ज का ट्रांसफर, पॉजिटिव चार्ज का ट्रांसफर मीन्स करंट का फ्लो होल के थ्रू भी होगा। अब ओवरऑल हम ये कह सकते हैं, इसका मतलब इस केस में अब वैलेंसी बैंड जो है, उस वैलेंसी बैंड में अपने आप से जो इंप्योरिटी एटम्स हैं उनके करस्पॉन्डिंग होल्स हैं, जो हो सकता है उसी एटम से एसोसिएटेड हो या किसी और एटम पर पहुंच गए, लेकिन है एटम से एसोसिएटेड, और एटम की आउटर मोस्ट ऑर्बिट में होता है। Covalent means outer most orbit से एसोसिएटेड है। आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन्स को वैलेंसी इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, उस बैंड ऑफ एनर्जी को वैलेंसी बैंड बोलते हैं। तो वैलेंसी बैंड में है ये जो होल्स हैं, जितने भी हैं वैलेंसी बैंड में, और यहां से कोई इलेक्ट्रॉन नहीं गया है इस होल को बनाने के लिए, कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं गया है। मैं जीरो डिग्री केल्विन पर भी बोलूं तो अभी यहां पर कुछ होल्स हैं, और इलेक्ट्रॉन तो कंडक्शन सॉरी वैलेंसी बैंड में होते हैं, होल्स के साथ इलेक्ट्रॉन तो खैर भरे हुए हैं। अब यहां से कोई इलेक्ट्रॉन अगर फ्री होगा टेम्परेचर से एनर्जी गेन करके, तो जब वो यहां पहुंचेगा तब होल पेयर तो आई जाएगी, इलेक्ट्रॉन होल पेयर तो आई जाएगी, इलेक्ट्रॉन होल पेयर तब तो आई रही होगी। ओवरऑल जितने पहले होल थे उनमें कुछ एक्स्ट्रा होल एडअप हुए, इलेक्ट्रॉन जितने एडअप हुए, बट फिर भी जितने इलेक्ट्रॉन है उतने होल के साथ पुराने होल तो हैं जो इंप्योरिटीज डोप होने की वजह से हैं। तो इसका मतलब हमेशा जो होल्स की क्वांटिटी है वैलेंसी बैंड में, वो इलेक्ट्रॉन्स की क्वांटिटी इन कंडक्शन बैंड से ज्यादा होगी, चाहे जीरो डिग्री केल्विन पर बात कर रहे थे या किसी और टेम्परेचर पर बात करें। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं, number of electron in conduction band will be less than number of holes in valency band. मतलब इसमें हमेशा किसी भी केस में बात करो होल्स मेजोरिटी में होंगे। अब यहीं से एक क्वेश्चन मैं पूछता हूं अगर कि हमारा जो एन टाइप सेमीकंडक्टर है, एन टाइप सेमीकंडक्टर जो है that will be positively charged या नेगेटिवली चार्ज्ड या इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, तो आपका आंसर क्या होगा? N type semiconductor is positively charged या नेगेटिवली चार्ज्ड या इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, क्या बोलेंगे आप, क्या बोलते हैं?
एन टाइप सेमीकंडक्टर में या एन टाइप सेमीकंडक्टर से पहले मैं नॉर्मल एक सेमीकंडक्टर की बात करता हूं। हमने यहां सेमीकंडक्टर की बात की थी जिसमें number of electron in conduction band, number of holes in valency band equal होते हैं। तो इसका मतलब electron means negatively charge, holes means positively charge, दोनों बराबर है मींस न्यूट्रल। लेकिन मैं एन टाइप सेमीकंडक्टर की बात कर रहा हूं तो इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा है, होल्स कम है। तो ऐसा लगेगा कि इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है, तो ये तो नेगेटिवली चार्ज हो गया। बढ़िया, चलो यहां पर अब मेरे को लग रहा है कि जिन लोगों को मैंने पढ़ाया है वो आंसर कर रहे हैं। ये रिवीजन सेशन चल रहा है, है ना, और करेक्ट आंसर कर रहे हैं बिल्कुल। जो मिसकंसेप्ट हो जाता है कई बार गलत कर देता है वो आंसर नहीं कर रहे हैं। बहुत से लोगों ने नीलोत्पल, आदेश, वाइल्ड लाइफ, आकाश, संदीप, सबने बिल्कुल बढ़िया सही आंसर दिया। ठीक है, चलो देखना यहाँ पर ये मिसकंसेप्ट हो जाता है कि एन टाइप में तो इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, इसका मतलब नेगेटिवली चार्ज होगा। नहीं, एन टाइप में इलेक्ट्रॉन जो ज्यादा आए वो किसके आए, वो आए फास्फोरस के। तो भाई फास्फोरस के पास प्रोटॉन भी तो ज्यादा होते हैं सिलिकॉन के बजाय। फास्फोरस का एटॉमिक नंबर पंद्रह होता है चौदह के बजाय। तो उसमें आउटर मोस्ट ऑर्बिट में चार की जगह पांच इलेक्ट्रॉन थे, वो पांचवा ही तो फ्री इलेक्ट्रॉन है जिसको हम बोल रहे हैं कंडक्शन बैंड में एक्स्ट्रा हो गया। लेकिन साथ साथ उस प्रोटॉन की क्वांटिटी भी तो ज्यादा है। ओवरऑल जितना नेगेटिव चार्ज होगा उतना ही पॉजिटिव चार्ज होगा, तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा। हाँ, हम ये कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिवली चार्ज है, जो फ्री इलेक्ट्रॉन है ये नेगेटिवली चार्ज है। ये फ्री हो गया अभी यहां लिखा इसके साथ बना रखा है बस ये बताने के लिए कि भाई इसने दिया है, बट फ्री बोल दिया है मतलब फ्री हो गया है। तो ये नेगेटिवली चार्ज है, इलेक्ट्रॉन अलग एंटिटी है, एक बिल्कुल अलग फ्री है अभी है, ये नेगेटिवली चार्ज है। लेकिन जब ये इस एटम से फ्री हुआ है तो भाई फास्फोरस को तो एक इलेक्ट्रॉन का घाटा हो गया ना, उसके पास पंद्रह प्रोटॉन्स है लेकिन इलेक्ट्रॉन चौदह ही रह गए, मींस एक इलेक्ट्रॉन की कमी, मतलब वो पॉजिटिवली चार्ज आयन है। तो जो हमारा डोनर एटम होता है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है, डोनर एटम पॉजिटिवली चार्ज होता है और जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो नेगेटिवली चार्ज है। बट ओवरऑल जो सेमीकंडक्टर का ये जो बल्क है ये हमेशा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। अब बात करें अगर एन टाइप की बजाय पी टाइप में, तो पी टाइप में क्या होगा, ये जो होल है ये पॉजिटिवली चार्ज है। होल की बात करें तो बिल्कुल ठीक है, ये पॉजिटिवली चार्ज है, और ये होल जब कहीं और ट्रांसफर हो रहा होगा तो वहां पर भी पॉजिटिवली चार्ज हो रहा होगा, लेकिन जब वहां से यहां ट्रांसफर हो रहा होगा तो इस बोरोन के पास, बोरोन के पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, तो ये नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा। अच्छा, बोरोन ऐसा एटम है जिसका एक जो कोवेलेंट बॉन्ड है वो खाली पड़ा हुआ है, वो इंतजार में कहीं से भी कोई इलेक्ट्रॉन आ जाए तो वो एक्सेप्ट कर लेगा। ये ये अखंड सिंगल है कि कोई भी आके प्रपोज कर दे तो एक्सेप्ट कर लेगा। तो ये बिल्कुल एक्सेप्ट करने के लिए रेडी है, एक्सेप्टर।
तो यह एक्सेप्टर एटम, ठीक है। और बट ये कहीं से एक्सेप्ट कर रहा होगा, ये नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा, लेकिन उसके पास होल पहुंच जाएगा, वो पॉजिटिवली चार्ज होगा। तो जितना पॉजिटिवली चार्ज होल है उतना यहां पर नेगेटिवली चार्ज है एटम है। ओवरऑल क्रिस्टल स्ट्रक्चर जो है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। क्लियर हो रही है बात सब लोग को? यहां तक की बात समझ में आती है? चलो, ये हमारे लिए आ, आ, क्या बोलते हैं पीरियोडिक टेबल, स्पेशली इस पीरियोडिक टेबल का ये वाला पार्ट जो है ये अब हमें ध्यान रखना है as semiconductor physics basic electronics के पार्ट के लिए। अब नेक्स्ट बात आती है यहां पर एक बहुत important concept, that is Fermi level. तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की। फर्मी लेवल होता क्या है, फर्मी लेवल क्या होता है ध्यान समझना। मैंने बोला कि जब, जब रूम टेम्परेचर होता है तो वैलेंसी बैंड में से जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एनर्जी गेन करके कंडक्शन बैंड में पहुंचते हैं। तो जब कुछ इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो ही पहुंच पाएंगे कंडक्शन बैंड में, नहीं तो कुछ रास्ते में ही होंगे, उनको इतनी एनर्जी नहीं मिल पाई है कि वो ऊपर पहुंच पाए, रास्ते में होंगे। तो इसकी ज्यादा प्रोबेबिलिटी होती है कि एनर्जी जो है इलेक्ट्रॉन कम ही गेन कर पाए, यहां ज्यादा प्रोबेबिलिटी के साथ होता है। लेकिन वो स्टेबल नहीं, वो नीचे भी गिरते हैं, वापस आते भी रहेंगे। एक एनर्जी गेन करने के बाद जब वो फ्री हो जाते हैं तो एटम से वो फ्री है, अब मर्जी चाहे, लेकिन जब तक वो एटम के पकड़ में है तो वो ऊपर उछलने का ट्राई करते रहेंगे एनर्जी गेन करके, लेकिन नीचे भी आते रहेंगे। तो सबसे ज्यादा चांसेस जो होते हैं एटम्स के पाए जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो वैलेंसी बैंड के नियर में ज्यादा होती है। जैसे जैसे ऊपर जाते जाएंगे वैसे वैसे कम होती जाएगी, कम होती जाएगी। यहां प्रोबेबिलिटी हाईएस्ट है, मतलब कह सकते हो एक तरीके से वन है। जाते जाएंगे जाते जाएंगे प्रोबेबिलिटी कम होते होते यहां जीरो हो जाएगी। कौन से वाले इलेक्ट्रॉन की, जो अभी फ्री नहीं हुए बल्कि जंप मार के ऊपर नीचे हो रहे हैं उसमें। तो वो जो इलेक्ट्रॉन, अगर मैं यहां पर देखूं कि एनर्जी लेवल के हिसाब से प्रोबेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन पाए जाने की प्रोबेबिलिटी हाईएस्ट किधर है, नीचे सबसे हाईएस्ट है वन, यहां तो, यहां तो वन ही है बिल्कुल, यहां तो है ही है। यहां से ऊपर जाएंगे कम होती जाएगी, कम होती जाएगी, कम होती जाएगी। तो एक लेवल होता है जहां पर इलेक्ट्रॉन्स पाए जाने की प्रोबेबिलिटी होती है फिफ्टी परसेंट। भाई यहां कम होती जा रही है, जीरो पर जाना है तो बीच में पॉइंट फाइव भी आएगा ना वैल्यू, प्रोबेबिलिटी का वैल्यू परसेंटेज में बोले तो फिफ्टी परसेंट। उस स्पेशल लेवल को हम बोलते हैं Fermi level. So what is the Fermi level? ये इमेजिनरी लेवल है एक तरीके से, level at which probability of electron in in gap, probability of finding electron in energy gap is 50%.
प्रोबेबिलिटी की फॉर्म में बोल रहे हैं तो पॉइंट फाइव बोल सकता हूं, इज पॉइंट फाइव। तो ये होता है हमारा फर्मी एनर्जी लेवल। अब ध्यान से देखना, अगर हम इंट्रिंसिक की बात करते हैं तो ये फर्मी लेवल होता है कंडक्शन बैंड और वैलेंसी बैंड के बिल्कुल मिड में। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की बात करें तो होता है बिल्कुल मिड में। लेकिन अगर यहीं पर एन टाइप सेमीकंडक्टर आ जाए, एन टाइप सेमीकंडक्टर में जो इंप्योरिटी डोप होती थी पेंटावैलेंट होती थी, और वो होती थी डोनर। डोनर मतलब उसके पास इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, वो देने के लिए रेडी है, मतलब फ्री हो करने के लिए रेडी है। तो उस वाले एटम, जो वो इंप्योरिटी वाला एटम है, उस एटम का एक पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन ऐसे लेवल पर होगा कि जस्ट फ्री होने के लिए रेडी है, तो वो लेवल बैंड नहीं बनेगा, एक डिस्क्रीट लेवल बनेगा, उसको हम बोल देते हैं डोनर लेवल। डोनर वाले एटम का जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट का जो फालतू एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है वो फ्री होने के लिए रेडी है, मींस कंडक्शन बैंड में पहुंचने के लिए रेडी है, तो कंडक्शन बैंड के बहुत नजदीक ही होगा इसकी एनर्जी लेवल, थोड़ी सी एनर्जी करके वो फ्री हो जाता है, रूम टेम्परेचर पर ही एक तरह से फ्री हो जाता है, जीरो डिग्री केल्विन पर थोड़ा सा डिफरेंस है। तो ये एक डिस्क्रीट लेवल आ जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे रिलेटेड बन करके आता है। तो क्या है, जो हमारा एन टाइप सेमीकंडक्टर होता है उसमें डिस्क्रीट लेवल होता है, डोनर लेवल, जो कि कंडक्शन बैंड के लोअर लेवल के नियर में होता है, वैलेंसी बैंड के अपर लेवल से दूर होता है, कंडक्शन बैंड के लोअर लेवल के नियर में होता है। मतलब ये वो लेवल है, ये वो लेवल था, वैलेंस, ये वाले एनर्जी वो थी जहां से इलेक्ट्रॉन ऊपर जंप करके कंडक्शन बैंड में पहुंचने वाले थे, लेकिन अब वो इलेक्ट्रॉन यहां के भी ऊपर यहीं से जंप मार रहे होंगे। तो अब यहां हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी होगी इलेक्ट्रॉन पाए जाने की, भाई डोनर लेवल पर तो है ही इलेक्ट्रॉन फ्री वाला, और वो फ्री होकर के यहां पहुंचना चाहेगा। तो अब जी वन से जीरो तक की प्रोबेबिलिटी इसके बीच में होने को जाने की है, तो बीच में यहां पर फर्मी लेवल आएगा, बीच में यहां के बीच में फर्मी लेवल ना करके ये एक तरीके से बोल सकते हैं ये भी वैलेंसी बैंड है, ये वैलेंसी बैंड वैलेंसी इलेक्ट्रॉन्स के लेवल से बना है, और ये एक स्पेशल वैलेंसी इलेक्ट्रॉन है, ये वो वाला वैलेंसी इलेक्ट्रॉन है जो ये वाला था, इस स्पेशल वैलेंसी इलेक्ट्रॉन का करस्पॉन्डिंग लेवल है। तो ये भी वैलेंसी बैंड का एक टुकड़ा है जो दूर है यहां से, एक्स्ट्रा लेवल पर ऊपर है, क्योंकि फ्री होने के लिए रेडी है, बस इसको थोड़ा बहुत कम एनर्जी चाहिए, इसलिए कंडक्शन बैंड के बहुत नजदीक है। तो अब हम कह सकते हैं energy level of valency band की अपर मोस्ट वो इधर है भैया, अब इधर नहीं है, और ये कंडक्शन बैंड की, इनके बीच में होता है फर्मी लेवल, जैसे इनके बीच में, तो फर्मी लेवल यहां पे हो जाएगा। तो हम ऐसे भी बोल सकते हैं एन टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल में जो फर्मी लेवल होता है वो मिड में ना होकर के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, कंडक्शन बैंड के नजदीक पहुंच जाता है।
अगर वही पी टाइप सेमीकंडक्टर की बात करोगे तो पी टाइप सेमीकंडक्टर में होता है एक्सेप्टर। एक्सेप्टर मतलब दे दो भैया इलेक्ट्रॉन दे दो कोई, और देने का काम कहां से होता है, इलेक्ट्रॉन निकलता कहां से है, वैलेंसी बैंड से। तो वैलेंसी बैंड से इलेक्ट्रॉन लेने के लिए खड़ा हो, जैसे कंडक्शन बैंड में फ्री इलेक्ट्रॉन पहुंचते हैं, तो ऐसे यहां से किसी भी एटम से, किसी भी एटम के जो कोवेलेंट बॉन्ड है उससे इलेक्ट्रॉन फ्री होगा तो ये लेने के लिए खड़ा हुआ है। तो वो फ्री होकर के, वो फ्री होकर कंडक्शन बैंड में पहुंचने के बजाय यहां पहुंच गया। तो ये एक स्पेशल इस वाले के करस्पॉन्डिंग एक लेवल हो जाएगा, उसको हम एक्सेप्टर लेवल बोल देंगे। उस लेवल में इलेक्ट्रॉन फ्री होकर के पहुंचेंगे, तो इनके बीच में यहां पर होगा फर्मी लेवल। तो हम ये बोल सकते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर में Fermi level shifts towards the lower sorry upper level of valency band. N type conductor में, सेमीकंडक्टर में Fermi level shifts towards lower side of conduction band, है ना। अब देखो ये जो सेशंस को फॉलो कर रहे होंगे, सोच रहे होंगे सर पेड वाली क्लास में यहां तक कि जो जो आपने अभी कितनी देर हो गए, करीब 40 से 45 मिनट हो गए सर, ये चीज़ आपने 8 लेक्चर में, मतलब करीब 8 घंटे में पढ़ाया है, और उसमें भी फर्मी लेवल शायद 8वें लेक्चर तक अभी तक नहीं करवाया है। तो भाई यहां पर जो पढ़ चुके हैं वो रिवाइज कर रहे हैं यहां पर, है ना। जो पढ़ चुके हैं ऑलरेडी चीजों को, चाहे वो पहले प्रीवियस बैचेज में पढ़ा होगा या अभी रनिंग बैच में पढ़ रहे होंगे, उनके लिए रिवीजन का बहुत अच्छे से मौका है, है ना। और जिन लोगों ने, मैं जरूरी नहीं कह रहा हूं कि मैं मुझसे पढ़ा है, कहीं से भी पहले सेल्फ स्टडी की हुई है, जिनको टॉपिक्स के साथ वो ऑलरेडी कनेक्टेड हैं, वो थोड़ा सा दूर हो गए थे, चीजें भूल गए थे, तो उनको रिवाइज करने का बेस्ट मौका यहां पर ये मिल जा रहा है। अच्छा, कंडक्शन बैंड और वैलेंसी बैंड ऑलमोस्ट फिल्ड, और इसके बारे में बताता हूं। देखो आज मैं पेड वाली क्लास में यही क्वेश्चन करवा के चुका था, इसको डिस्कस करते हैं। चलो एक चीज होती है यहाँ पे कंडक्शन बैंड और वैलेंसी बैंड जो है, ध्यान से देखना, जो हमारा वैलेंसी बैंड है वो बना कैसे है। वैलेंसी बैंड बना है हमारे जो एटम के आउटर मोस्ट ऑर्बिट के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अलग अलग लेवल पर शिफ्ट हो जाते हैं, एक दूसरे से इफेक्ट होकर के, एक दूसरे के न्यूक्लियस से एनर्जी उन पर अप्लाई होती है, तो वो एक पर्टिकुलर एनर्जी पर ना होकर के अलग अलग। तो भाई ये किसी एक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी लेवल रही होगी, जरूरी नहीं है कि इस पे एक इलेक्ट्रॉन आ सकता है, एक से ज्यादा भी आ सकते हैं इसी सेम एनर्जी पर। मेरे पूरे क्रिस्टल स्ट्रक्चर में पता नहीं उधर वाले एटम की एनर्जी और इधर के किसी एटम की एनर्जी सेम भी हो सकती है। और ये है वो एनर्जी जो हाईएस्ट एनर्जी तक जा रही है। बीच बीच में जो ये लेवल्स हैं, ये सारे लेवल्स अलग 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 एटम्स के करस्पॉन्डिंग हैं, जो हम कंटिन्यूटी में बोल दे रहे हैं पूरा बैंड, लेकिन अलग अलग लेवल है वो, है ना। तो ये पूरा बैंड बन जा रहा है वैलेंसी बैंड।
अब हमारा जो वैलेंसी बैंड होता है उसमें होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। तो मैं अभी यहां पर वैलेंसी बैंड बोल के चल रहा हूं, ये इलेक्ट्रॉन तो अलग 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 में इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना। ये इलेक्ट्रॉन्स शो करने के लिए, डायग्रामेटिकली शो करने की बात है। बाकी मैं कह सकता हूं कि इस दुनिया के अंदर, मतलब हमारे मटेरियल स्पेस के अंदर भांति भांति के इलेक्ट्रॉन हैं वैलेंसी बैंड में, वैलेंसी इलेक्ट्रॉन है जो अलग अलग एनर्जी लेवल पर है, तो उसको डायग्रामेटिकली हम शो कर रहे हैं। अब होता क्या है, जब कुछ टेम्परेचर बढ़ाया जाता है, जो कि प्रैक्टिकली रूम टेम्परेचर पर ही, इनमें से कुछ इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड के अलग अलग एनर्जी लेवल पर पहुंच जाते हैं। जब कुछ इलेक्ट्रॉन यहां पहुंच जाएंगे तो क्या वैलेंसी बैंड के कुछ पर्टिकुलर लेवल खाली हो जाएंगे कि नहीं? तो हम बोलेंगे वैलेंसी बैंड कंप्लीटली फिल्ड नहीं हुआ, बल्कि थोड़ा सा वेकेंट हो गया है, थोड़ा खाली हो गया है, बट ऑलमोस्ट फिल्ड है, क्योंकि रूम टेम्परेचर पर ऐसा नहीं है कि यहां से 50% भी उधर पहुंच पाए। अगर ओवरऑल इलेक्ट्रॉन्स की बात करूं तो उन इलेक्ट्रॉन का 1% 2% ही पहुंच पाते हैं। तो हम कहेंगे 1% 2% पहुंच पाए, मतलब 99% तो भरा हुआ है, तो हम बोलेंगे वैलेंसी बैंड ऑलमोस्ट फिल्ड है और कंडक्शन बैंड ऑलमोस्ट खाली है, बिल्कुल खाली भी नहीं है, ऑलमोस्ट एम्प्टी है, कुछ भर भी गया थोड़ा बहुत बट पूरी तरह से नहीं भरा है, तो हम बोल सकते हैं कंडक्शन बैंड ऑलमोस्ट एम्प्टी है। तो क्या समझ में आया? Valency band is almost filled, पूरी तरह से फिल्ड नहीं है क्योंकि ऊपर कुछ पहुंच गया, और conduction band is almost empty. चलो समझ में आती है क्या बातें? यही था ना डाउट? संदीप क्लियर हो जाता है क्या? मैं इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा सेकंड ईयर में हूँ, तैयारी कैसे रहेगी? आ, देखो सेकंड ईयर में हो इसका मतलब अगली बार आपको पेपर देना है। बहुत ज़्यादा चांसेज हैं कि इस बार की तरह अगली बार भी एग्ज़ाम इसी ड्यूरेशन पर हो रहा हुआ मान लो, तो फाइनल ईयर जैसे इस बार एलिजिबल है ऐसे अगली बार एलिजिबल हो, तो आपके पास बहुत ज़्यादा समय अब नहीं रह गया है। आप ऐसा नहीं कह सकते हैं कि आ, मैं बहुत जल्दी स्टार्ट कर दे रहा हूँ, अगर मैं अभी से स्टार्ट कर दे रहा हूँ, अब बहुत ज़्यादा समय नहीं रह गया है। तो आकाश प्रिपरेशन आप स्टार्ट कर दो। यूट्यूब सेशंस के में भी, हाउएवर ये तो क्रैश कोर्स हैं, तो आप ऐसा नहीं समझ सकते हो कि यहाँ से जो चीज़ें हैं वो इस लेवल तक उतना टाइम दे करके समझ पाओ आप। लेकिन हाँ, जो कंसेप्चुअल और क्वेश्चन प्रैक्टिस वाले सेशंस हैं उनमें एक बार देखो और अपने आप को पहचानो कि सच में आप तैयारी करने के काबिल अपने आप को पाते भी हो कि नहीं पाते हो। क्योंकि चाहे डिप्लोमा हो या बीटेक हो, हज़ारों लाखों की संख्या में करते हैं हर साल, लेकिन वो सारे के सारे जो होते हैं वो वो टेक्निकल उनका माइंड उस ओरिएंटेशन में सभी का नहीं होता है। तो पहले अपने आप को पहचानो और लगता है कि हाँ मुझे करना चाहिए, केवल इस मोटिवेशन के साथ नहीं कि गवर्नमेंट जॉब लेनी है, बल्कि हाँ मैं इस लायक भी हूँ, एलिजिबल भी हूँ, आ, मेरा माइंड ऑफ ओरिएंटेशन है भी है क्या कॉम्पिटिशन एग्जाम देने के लिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो हैं उनको मैं समझ के कर पा रहा हूँ क्या चीज़ों को सीखने के बाद, तो आप तैयारी स्टार्ट कर दो। तैयारी करने के लिए यूट्यूब सेशंस भी होते हैं, अगर फाइनेंशियली आप अफोर्ड कर सकते हो तो बढ़िया पेड बैचेज आपको मिल जाता है। महापैक अगर आप ले लोगे तो ऐसा कुछ नहीं है तीन महीने छः महीने का कोई बैच हो, महापैक में तो कोई से भी बैचेज की लाइव क्लासेस को आप एक्सेस कर सकते हो। अड्डा 24/7 से तैयारी करना चाहो, नहीं तो किसी और भी प्लेटफॉर्म से तैयारी कर सकते हो, बट अपने आप को पहचानने के बाद। चलो ये क्लियर हो गया ना सब लोग को। चलो नेक्स्ट हम बात करते हैं अब drift current and diffusion current की। तो drift current and diffusion current का मतलब क्या है, ड्रिफ्ट का मतलब क्या है और डिफ्यूजन का मतलब क्या है, ये समझेंगे तो ड्रिफ्ट एंड डिफ्यूजन करंट की तरफ चलेंगे। What is diffusion? Diffusion है जैसे अगर मैं पानी के अंदर नमक डाल दूं और वो नमक नीचे पड़ा हुआ है और धीरे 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 वो घुल के और पूरे पानी को नमकीन कर दे। This is diffusion of salt in water. <clears throat> होगा क्या जब आप उस नमक के घोल को देखोगे और उस नमक नमक आपने डाला है, घुमाया नहीं अभी, नमक आपने डाला है, तो थोड़ी देर तक उसको पड़ा रहने दोगे तो वो पानी नमकीन तो हो रहा होगा, लेकिन आप ऊपर से चम्मच से पानी निकाल के पियोगे थोड़ा नमकीन होगा, थोड़ा नीचे डेप्थ में जा करके और फिर अगर वहां से पा, थोड़ा पानी ढुलका दो और फिर नीचे वाले पानी को पियोगे वो ज़्यादा नमकीन पाया जाएगा। तो आप ये कह सकते हो नमक का कंसंट्रेशन धीरे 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 नीचे बढ़ रहा है, लेकिन ये बहुत लॉन्ग टाइम तक रखा रहेगा, सिंपल रखा हुआ है बस, कुछ नहीं, आप घोल भी नहीं रहे, तो पूरा पानी बराबर नमकीन हो जाएगा, क्योंकि नमक के दाने जो थे वो नीचे हायर कंसंट्रेशन पे थे, वो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन पर अपने आप, आपने कुछ घोला नहीं, अपने आप फ्लो हुए, अपने आप मूवमेंट हुआ। किसी भी चीज की ये प्रॉपर्टी होती है कि अगर कहीं हायर कंसंट्रेशन है उसी चीज की, उसकी बजाय जिस तरफ लोअर कंसंट्रेशन है उस तरफ वो अपने आप से फ्लो हो जाती है, सरक जाती है, अपने आप से सरक जाती है। आप खुद इमेजिन करिए, मान लो एक हॉल के अंदर, हॉल के अंदर बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, बहुत भीड़ भड़का है और एक तरफ खाली इलाका है, तो धीरे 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 लोग उस खाली इलाके में पहुंच जाएंगे, जो भरा हुआ इलाका है वहां से शिफ्ट हो जाएगा। मतलब ये एक नॉर्मल टेंडेंसी है, नेचर की टेंडेंसी है। तो ऐसा ही हमारे जो चार्ज कैरियर्स हैं वो भी फॉलो करते हैं। तो अगर मान लो कोई सेमीकंडक्टर है और वो सेमीकंडक्टर इंप्योर्ड है, प्योर नहीं, इंप्योर्ड सेमीकंडक्टर है, तो इंप्योर्ड सेमीकंडक्टर है, उसमें हमने डोपिंग किया मान लो, और डोपिंग इस तरीके की है कि वो एन टाइप सेमीकंडक्टर है, लेकिन एक तरफ एन, एन का मतलब इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते थे। देखो क्या मैं ये बोल रहा हूं, एक मिनट पहले तो सबसे पहले ये काम खत्म करता हूं। मैं एक एन टाइप सेमीकंडक्टर बना रहा हूं, तो क्या मैं ऐसा बोलूंगा कि एन टाइप सेमीकंडक्टर में केवल इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, होल्स तो होते ही नहीं है? मेरी इस बात को बताना सही है क्या बात? एन टाइप सेमीकंडक्टर में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, होल्स नहीं होते हैं, बिल्कुल सही बात है क्या मेरी ये?
होल्स नाम की चीज होती नहीं है एन टाइप सेमीकंडक्टर में, केवल इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। मेरी इस बात से एग्री हैं क्या आप लोग? यस और नो? क्या मैं जो बोल रहा हूं वो ठीक है तो यस बोलो, गलत लगता है तो नो बोलो। एन टाइप सेमीकंडक्टर में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, होल्स नहीं होते हैं। नीलोत्पल, आदेश, संदीप, आकाश, रिंकी, कोई आंसर करो यार। वाइल्ड लाइफ, होल्स भी तो होते हैं। एन टाइप सेमीकंडक्टर में केवल इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ऐसा सोचना तो गलत बात है। एन टाइप सेमीकंडक्टर में इलेक्ट्रॉन्स तो होते हैं कंडक्शन बैंड में, होल्स भी तो होते हैं। एन टाइप सेमीकंडक्टर में, ये एन टाइप ही था ना, हाँ, इलेक्ट्रॉन तो आते हैं ये वाले फ्री, बट टेम्परेचर की वजह से कुछ और इलेक्ट्रॉन यहां पहुंच जाते हैं। इलेक्ट्रॉन तो होते हैं बट होल भी तो होते हैं ना, तो इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं, होल्स भी होते हैं। हाँ ये बात अलग है, इलेक्ट्रॉन मेजोरिटी में होते हैं, होल्स कम होते हैं। तो यहां पर इलेक्ट्रॉन तो मेजोरिटी में, होल्स कम है, तो कुछ होल्स भी हैं, ऐसा नहीं है कि होल्स नहीं होता है, होल्स हैं लेकिन कम। अब अब मैं यहीं पर इलेक्ट्रॉन के बारे में बात करता हूं। होल्स तो वैसे ही कम है, लेकिन इलेक्ट्रॉन के बारे में बात करूं, और मैंने डोपिंग ऐसे करी, डोपिंग तो हमारे ऊपर थी ना डिपेंडेंट कि हम कर रहे हैं, तो हमने डोपिंग की, जो इंप्योरिटीज डोप की वो इंप्योरिटीज एक तरफ ज्यादा डोप कर दी, इस तरफ ज्यादा है, तो हम तो खुश हो गए कि हमने इस तरफ डोपिंग ज्यादा की हुई है, इधर में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बहुत ही ज्यादा है, उधर में तो हल्के फुल्के हैं, थोड़ा बहुत चले गए। लेकिन ऐसा रह नहीं पाएगा, ज्यादा समय तक ऐसा रह नहीं पाएगा। जो इधर हायर कंसंट्रेशन है इलेक्ट्रॉन की, तो इलेक्ट्रॉन अपने आप से इधर शिफ्ट होंगे, इधर शिफ्ट होंगे, और थोड़ी देर बाद हम क्या पाएंगे कि इलेक्ट्रॉन इधर भी बढ़ गए हैं, उधर से कम होने लग गए हैं, इधर बढ़ गए हैं, इलेक्ट्रॉन्स का शिफ्ट हो रहा है। Electrons means negative charge. अगर यही मैं पी टाइप के लिए बात कर रहा हूं तो एक तरफ होल्स की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है तो होल्स भी शिफ्ट करते हैं, होल्स मींस पॉजिटिव चार्ज। चाहे इलेक्ट्रॉन शिफ्ट कर रहे हो या होल शिफ्ट कर रहे हो, मींस चार्ज का फ्लो तो हो रहा है, इलेक्ट्रॉन भी चार्ज होते हैं और होल्स भी चार्ज होते हैं। और जब चार्ज का फ्लो हो रहा है, और जब चार्ज का फ्लो हो रहा है तो इसका मतलब rate of flow of charge होता है, करंट मींस करंट फ्लो हो रहा है, तो डिफ्यूजन करंट इसको हम बोल देते हैं। तो हम ये बोल सकते हैं whenever there is charge carrier concentration gradient, gradient का मतलब होता है चेंज होना, कोई चीज में रेट ऑफ चेंज, चेंज है तो उसकी rate of change, whenever there is concentration gradient then always charge shifts और charge flows from high concentration to low concentration automatically, खुद कोई फोर्स नहीं लगाया। और इस फ्लो के करस्पॉन्डिंग जो करंट होगी that will be diffusion current, और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डिफ्यूजन हो रहा है भाई। तो ऐसा कब होगा, मान लो हमारा एक पी टाइप सेमीकंडक्टर है और एक एन टाइप सेमीकंडक्टर है, तो भाई पी टाइप सेमीकंडक्टर में होल्स मेजोरिटी में होते हैं लेकिन इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं माइनॉरिटी में। एन टाइप सेमीकंडक्टर में इलेक्ट्रॉन मेजोरिटी में होते हैं, लेकिन होल्स भी होते हैं माइनॉरिटी में। अब अगर इनको कांटेक्ट में लाया जाए, पी टाइप और एन टाइप, एक तरफ पी टाइप और एक तरफ एन टाइप, तो यहां से जो होल्स हैं जिनकी हायर कंसंट्रेशन है उधर लोअर है, होल उधर जाएंगे, और वहां जो इलेक्ट्रॉन हायर कंसंट्रेशन पे है इधर लोअर कंसंट्रेशन पे इलेक्ट्रॉन इधर आएंगे। तो इलेक्ट्रॉन्स और होल्स का फ्लो होने लगेगा, मींस करंट फ्लो होने लगेगा यहां पर इस जंक्शन पर। तो इस करंट को हम बोलते हैं डिफ्यूजन करंट। और ये डिफ्यूजन करंट, ये जो डिफ्यूजन करंट है, मैं अगर आईडी बोलूं तो ये इसके प्रोपोर्शनल होगा कि हमारा जो जो कंसंट्रेशन है, मान लो मैं इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन बात कर रहा हूं एन टाइप की, वो पर यूनिट लेंथ क्या रेट ऑफ चेंज है। अगर यहां कंसंट्रेशन है मान लो 5000 इलेक्ट्रॉन पर मीटर क्यूब और यहां पे 4000 इलेक्ट्रॉन पर मीटर क्यूब एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे, है ना, और अगर वही एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर 4000 की बजाय 1000 पर सेंटीमीटर पर क्यूब है, तो इसका मतलब ये बहुत ज्यादा चेंज हो गया उतनी डिस्टेंस पे, रेट ऑफ चेंज ज्यादा है, तो जल्दी शिफ्ट हो रहे होंगे, बहुत स्पीड के साथ दौड़ रहे होंगे, ड्रॉ उस तरफ दौड़ जा रहे होंगे अपने आप, तो डिफ्यूजन ज्यादा हो जाएगा, डिफ्यूजन करंट ज्यादा होगा, तो diffusion current dN by dx के प्रोपोर्शनल होता है। Is it clear? इस चीज को यहां पर समझ सकते हो कि यहां पर बहुत ज्यादा ये चार्ज कैरियर्स थे, यहाँ लेस कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थी, तो इलेक्ट्रॉन उस तरफ अपने आप से बढ़ जाएंगे, थोड़े टाइम के बाद इवन डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर हो जाएगा। थोड़े शुरुआत में यहाँ पर डिफ्यूजन हो रहा होगा तो डिफ्यूजन करंट फ्लो हो रहा होगा, थोड़े टाइम के बाद जब डिफ्यूजन होना बंद हो गया, सब डिस्ट्रीब्यूट हो गया, तो डिफ्यूजन करंट जीरो हो जाएगा। तो ये ऐसा नहीं कि डिफ्यूजन कंटिन्यूसली होता रहे, क्योंकि rate of change of charge carrier concentration धीरे धीरे कम होती जाएगी, जब उधर भी बढ़ते जा रहे हैं तो करंट भी फ्लो होना जीरो हो जाएगा। अब ड्रिफ्ट होता है चार्ज कैरियर्स का फ्लो करवाने के लिए पीछे से अगर कोई फोर्स लगाए हम, तब उनका फ्लो हो रहा हो तो उसको बोलते हैं हम ड्रिफ्ट। और वो फोर्स का मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करें। किसी भी चार्ज पर जब इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई होता है तो उसको उस पर फोर्स लगता है, एफ इक्वल टू क्यू, ये होता है ना रिलेशनशिप। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करके हम फोर्स कर रहे हो चार्ज को और फिर उन चार्ज का मूवमेंट हो रहा हो, तो उस मोशन को हम बोल देते हैं ड्रिफ्ट ऑफ चार्ज। तो इसके लिए इस इलेक्ट्रिक फील्ड को अप्लाई करने के लिए कोई बैटरी, कोई पोटेंशियल कनेक्ट करना होगा ना। तो अगर हम ये लेट सपोज एक सेमीकंडक्टर है, इसको हमने एक वोल्टेज सोर्स से कनेक्ट कर दिया, पॉजिटिव पोटेंशियल जहां पर है उससे नेगेटिव पोटेंशियल, हाई पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ यहां पर हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड। उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो चार्ज नेगेटिवली चार्ज है, नेगेटिव, उनके ऊपर फोर्स लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में, मींस इलेक्ट्रॉन। और जो चार्ज पॉजिटिवली चार्ज है उन पर फोर्स लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ एक positive multiply, means electric field की सेम डायरेक्शन में, जैसे होल्स। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की सेम डायरेक्शन में होल्स को फोर्स लगेगा। होल्स यहां पर ये हैं, ये वाले मेंशन जो है ग्रे व्हाइट कलर के, ये।
उधर फोर्स लगेगा और जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको इधर फोर्स लगेगा। फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन इधर होगा, फ्लो ऑफ होल्स इधर होगा। होल्स की सेम डायरेक्शन में और इलेक्ट्रॉन की अपोजिट डायरेक्शन में ओवरऑल करंट फ्लो होगा। होल्स की सेम डायरेक्शन में और इलेक्ट्रॉन का नेगेटिव चार्ज होता है उसकी सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा, और इस करंट को हम बोल देंगे ड्रिफ्ट करंट। तो ड्रिफ्ट करंट के लिए रेस्पॉन्सिबल क्या होता है? Applied battery, applied electric field. तो ड्रिफ्ट करंट इस पर डिपेंड करेगा कि अप्लाइड इलेक्ट्रिक फील्ड कितना ज्यादा अप्लाई कर रखा है, उसके प्रोपोर्शनल होगा। अगर ये ड्रिफ्ट करंट मैं यहां पर इसके cross sectional area, unit cross sectional area के लिए बोलने लग जाऊं तो उसको मैं करंट डेंसिटी बोल दूंगा। तो that current density will be proportional to E। जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट होता है वही होता है sigma J equal to N E mu E. लेकिन यहां पर केवल इलेक्ट्रॉन्स का ड्रिफ्ट करंट नहीं है, मैं यहां पर बहुत बात करूं तो ये तो मैंने इलेक्ट्रॉन के ड्रिफ्ट करंट डेंसिटी की बात कर ली, ऐसे होल्स की ड्रिफ्ट करंट डेंसिटी भी होगी, तो यहां पर होल्स की concentration into E into mu और साथ में ई आ जाएगी। इलेक्ट्रिक फील्ड पर तो डिपेंड नहीं करेगा कि होल्स पर भी कितना फोर्स लग रहा है, लेकिन इलेक्ट्रॉन की जो मोबिलिटी होती है और होल्स की जो मोबिलिटी होती है उसमें फर्क होता है। इलेक्ट्रॉन की कैरियर कंसंट्रेशन और होल्स की कैरियर कंसंट्रेशन सेम होती है अगर इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर हो, बट जरूरी थोड़ी इंट्रिंसिक हो। अगर एक्सट्रिंसिक हुआ, एन टाइप हुआ तो एन ज्यादा होगा, पी कम होगा, पी टाइप हुआ तो पी ज्यादा होगा, एन कम होगा। बट म्यू एन और म्यू पी, एन और पी मतलब कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करता। तो म्यू एन और म्यू पी के बारे में आप लोग आंसर करें कि भाई म्यू एन और म्यू पी में से कौन ग्रेटर होता है, मोबिलिटी ऑफ होल्स ज्यादा होती है या मोबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होती है? मोबिलिटी ऑफ होल्स ज्यादा होती है या मोबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होती है, बताएंगे। मोबिलिटी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, कभी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई हो अगर, तो कोई चार्ज कैरियर की velocity per unit applied electric field कितनी आ रही है। तो मैंने मान लो ये वोल्टेज अप्लाई किया, यहाँ पे वोल्टेज जो अप्लाई किया V, ये जिन दो पॉइंट्स के बीच में डिस्टेंस है उसके हिसाब से E equal to V by D आ गया। तो इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ अप्लाई हो गया, मान लो वोल्ट पर मीटर में आ गया ना, मान लो पांच वोल्ट पर मीटर का इलेक्ट्रिक फील्ड है या वन वोल्ट पर मीटर का है, क्योंकि पर यूनिट के लिए वन वोल्ट पर मीटर का इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इलेक्ट्रॉन्स पर भी फोर्स लग रहा होगा, होल्स पर भी फोर्स लग रहा होगा। इलेक्ट्रॉन का चार्ज भी उतना ही होता है, होल का चार्ज भी उतना ही होता है, बराबर ही फोर्स लग रहा होगा। लेकिन इलेक्ट्रॉन होता है कंडक्शन बैंड में, मतलब किसी एटम के साथ कोई एसोसिएशन नहीं, फ्री।
इलेक्ट्रॉन बिल्कुल फ्री होते हैं, एटम से आजाद हो चुके होते हैं, अपनी मर्जी से, आ, मतलब उन पर कोई बाउंडेशन होता है नहीं, तो वो तो दौड़ सकते हैं। लेकिन होल्स जो है वो किससे एसोसिएटेड है? कोवेलेंट बॉन्ड से। होल उधर फोर्स लग रहा होगा उनके ऊपर, जाए इधर, लेकिन इंतजार में होंगे या कोई इलेक्ट्रॉन आ जाए कहीं से, उसको पकड़े और अपने होल मीन्स अपने पॉजिटिव चार्ज को ट्रांसफर कर दे। तो होल्स की जो मोबिलिटी होती है वो इलेक्ट्रॉन की मोबिलिटी के कंपैरिजन में कम होती है। और जो अगर हम सिलिकॉन के लिए बात करें, जनरल सिलिकॉन के लिए, तो म्यूपी जो होता है वो होता है 650 के समथिंग, और म्यू एन जो होता है वो होता है 1350 के समथिंग। मुझे ऐसा अप्रोक्स वैल्यू याद आ रही है, एग्जैक्ट तो नहीं, ऐसा कुछ अप्रोक्स वैल्यू होती है। मतलब ये करीब हो गया दुगने के आसपास, है ना। चलो, तो mu N is always greater than mu P. और क्यों ये क्लियर होती है बात? तो ये हमारी सेमीकंडक्टर फिजिक्स है, इसी पर बेस्ड होता है पूरा पीएन जंक्शन डायोड का जो फॉर्मेशन है उससे रिलेटेड, है ना। सारे जो डिस्कशन है वो जो पीएन जंक्शन डायोड है उसको हम समझ पाएंगे इसी सेमीकंडक्टर फिजिक्स के जो कंसेप्ट हमने सीखे हैं उनसे रिलेटेड। तो कल जो सेशन रहेगा 9 पीएम पर वो रहेगा पीएन जंक्शन पर, डायोड नहीं, केवल पीएन जंक्शन के बारे में बात करेंगे। हाँ, तो मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रही, 1300 और 500, अच्छा ठीक है, एक बार और चेक कर लीजिएगा इस वैल्यू को। 1300 तो मुझे करीब करीब याद था, बट हाँ 500 होता होगा, मुझे गलत याद आ रहा होगा, ठीक है। चलो, तो कल हम पीएन जंक्शन के बारे में बात करेंगे। कल सेम टाइम 9 पीएम पर मिलने वाले हैं हम पीएन जंक्शन डायोड की पूरी डिप्लेशन रीजन क्यों बनता है, कैसे बनता है, डिप्लेशन रीजन की विड्थ कब कैसे चेंज हो रही होती है, है ना, और डिप्लेशन रीजन होने का मीनिंग क्या है, वो सारे डिस्कशन जो है वो करेंगे। और ये सारे डिस्कशन है ना काम में आएंगे। संडे को सेशन रखने वाले हैं हम, मैराथन सेशन, जिसमें क्वेश्चंस क्वेश्चंस की बात होगी, उसमें केवल क्वेश्चंस की बात करेंगे और क्वेश्चन के पीछे कंसेप्ट नहीं बताऊं, कंसेप्ट यहां बताते चल रहे हैं सारे, है ना। तो इनको ध्यान रखिएगा सारे कंसेप्ट को, अगर लगता है तो एक बार संडे वाले सेशन से पहले रिवाइज भी कर लीजिएगा सारे जो भी सेशंस होते हैं। और ये बेहतरीन तरीके से जो 8-9 घंटे के जो क्लासेस का जो पढ़ते हो वो एक घंटे में हमने कवर किया है, क्योंकि इसी को बोलते हैं क्रैश। तो क्रैश में चीज़ों को रिवाइज कर सकते हैं, क्रैश में चीज़ों को बिल्टअप नहीं कर सकते हैं। जब क्रैश कोर्स अनाउंस कर रहे थे कि क्रैश कोर्स स्टार्ट होने वाला है, ऐसे ऐसे कल जब आप लोगों को अनाउंस किया था तो कुछ लोग बोले थे कि कट ऑफ इतना ज़्यादा जाता है, क्रैश कोर्स के भरोसे हो सकते हैं क्या, मार्क्स इतने आ सकते हैं क्या, इलेक्ट्रिकल कट ऑफ क्लियर हो सके। भाई क्रैश कोर्स जो कट ऑफ क्लियर करने के लिए तैयार हो चुके हैं उनके रिवीजन के लिए है।
Crash course के थ्रू जो सब्जेक्ट आपने दो महीने, तीन महीने, चार महीने पहले पढ़े थे उनको रिवाइज कर सकते हो आप। अगर आपको सब्जेक्ट का पूरा बिल्डिंग करना है, फाउंडेशन बन, बनाना है, बेसिक्स क्लियर करने हैं, जड़ों से पढ़ना है, तो भाई टाइम देना पड़ेगा और वो यहाँ यूट्यूब सेशंस के थ्रू हो पाना टेक्निकली फीजिबल नहीं है, है ना। उसके लिए पेड बैचेस जो हैं आप ज्वाइन कर सकते हो बहुत अफोर्डेबल प्राइस में। कल तक महापैक मिल रहा था, आज शायद मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है चेक कर लेते हैं हम। अड्डा 247 की वेबसाइट पर जाके आप भी चेक कर सकते हो। इस तरह का प्लेटफॉर्म ओपन होकर के आएगा। यहाँ पे ऑल कोर्सेज पर जाकर के क्लिक करेंगे, AE एंड JE एग्जाम पर क्लिक करेंगे, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पर क्लिक करेंगे, इंजीनियरिंग महापैक देख लेते हैं। बढ़िया बढ़िया, डबल वैलिडिटी अभी भी चालू है। डबल वैलिडिटी आज कभी भी एंड अप हो सकती है, अभी भी चालू है और डबल वैलिडिटी चालू है, इसका मतलब प्राइस ड्रॉप भी है। प्राइस ड्रॉप भी यहाँ पर चल रहा है, 78% चल रहा है, लेकिन इसको और ज़्यादा 81 पर 80% कर देते हैं। अगर आप कोड अप्लाई करेंगे वाई सिक्स फाइव सेवन तो आपको ये मिल जाएगा यहाँ पर अठारह सौ रुपये में। लेकिन इसी 81% की जगह और ज़्यादा ड्रॉप, 80% की जगह और ज़्यादा ड्रॉप हो जाएगा अगर आप इसको ऐप पर जाकर के देखेंगे। ऐप पर सेम कोड अप्लाई करेंगे, कोड यहाँ पर ध्यान रखना है वाई सिक्स फाइव सेवन, ये कोड अप्लाई करेंगे आप ऐप पर, तो ये आपको सत्रह सौ समथिंग रुपीज में आपको मिल जाएगा महापैक। अब देखो इसके फीचर्स फायदे क्या है। महापैक का मतलब क्या है, यहाँ पर अब महापैक लेने का मतलब हो जाएगा आपके पास एक तो डबल वैलिडिटी आपको यहाँ पर मिल रही है, मतलब 12 प्लस 12 अगले 24 महीने के लिए जो भी लाइव में क्लासेज आप अटेंड करोगे उनकी रिकॉर्डिंग देख सकते हो। डिफरेंट डिफरेंट एग्जामिनेशंस जिनसे रिलेटेड प्रिपरेशन करवाते हैं, इनके बैचेज ऑलरेडी अवेलेबल हैं स्टोर पर, जाकर देख सकते हैं आप, चाहे फिर वो टाटा स्टील हो या स्टेट लेवल के ओएनजीसी और ये पीएसयूज वगैरह हो या स्टेट लेवल की AE JE, सबके बैचेज ऑलरेडी हैं। और आगे आने वाले टाइम पर जब एग्जाम होंगे तो उनके लाइव बैच होंगे, तो सभी लाइव बैचेज का आप एक्सेस कर सकते हो बिना एक्स्ट्रा पे किए अगर आपके पास महापैक है, और वो भी 24 महीने के लिए आपको मिल रहा है। ठीक है, रिकॉर्डेड सेशंस देख सकते हो आप, जो भी लाइव बैचेज हो चुके हैं उनके रिकॉर्डिंग आप देखना चाहें, या आपने कोई लाइव देखा उसको मल्टीपल टाइम पे रिकॉर्डिंग देखना चाहें वो देख सकते हो। टेस्ट सीरीज अलग से बाय करने की कोई जरूरत नहीं है, टेस्ट सीरीज का एक्सेस मिलता है। जो टॉपर्स के हैंड रिटर्न नोट्स हैं उनका अलग से ई बुक और हैंड रिटर्न नोट्स जो हैं उनको अलग से पे करने की कोई जरूरत नहीं है, वो सारा एक्सेस आपको मिलता है। तो ऐप पर जाकर के आप बेस्ट होगा कि और ज़्यादा अफोर्डेबल वे में इस महापैक को आज ही ले लें बिना डिले किए, है ना। चलो तो कल मिलेंगे हम इस सेशन के साथ, और ऐप में ये बहुत सारे और फीचर्स भी हैं जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। अगर ऐप अभी तक इंस्टॉल नहीं किया तो जरूर से इंस्टॉल कर लें, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी मिल जाएगा। कल मिलेंगे हम। सेशन आपको अच्छा लगा होगा आई होप, लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करिएगा और कंटिन्यूटी मेंटेन रखते हुए अपने सब्जेक्ट को पूरी तरीके से रिवाइज प्रिपेयर कर लीजिएगा। जब क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे संडे वाले सेशन में तो आपको फील होगा कि सच में क्वेश्चन सॉरी जो ये जो सेशंस हैं इनको अटेंड करने का फ़ायदा मिला। सो, कल मिलेंगे हम सेम टाइम तक तब तक के।